इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ वह बेस्ट वेबसाइट जिसकी मतल से आप YouTube को थमनेल बना सकते हैं असानी से और एप्स भी बिताऊंगा कुछ जो के असानी से आपको थमनेल बनाने में मदद करती है बहुत ज़्यदा फीचर जिसके अंदर है और बहुत दोस्तों पहली साइट जों से मैंने लिस्ट किया है वह है कैनवा कैनवा साइट क्यों लिस्ट किया है यह मैं अभी आपको बताता हूँ दूसरी साइट लिस्ट किया है फोटो जैट और तीसरी साइट जों से लिस्ट किया है वह है सनपा सनपा यह इसको जिसे आभी आप इस topic पर बात करें, अगर आप यूट्यूबर हैं, तो जरूरी नहीं आप designer भी होगा, आपको photoshop आता हो, illustrator आता हो, यह जरूरी नहीं है, तो आपको वहली site चाहिए, जो के आपको provide करें यह facility, के आप बिना designer हुए, अपने thumbnails को professional thumbnails के बराबर बना सके, तो यह वहली site designers के लिए और इसके इलावा, non designers के लिए है, आप इस site से professional looking viewers बना सकते हैं, दोस्तों, इस site को list करने का एक और मकसद भी है मेरा, वो यह के canva, सिरफ और सिरफ thumbnail बनाने के लिए नहीं है, all to all graphics making tool है, जिससे आप graphics बना सकते हैं, बहुत अच्छी template जोसी है, यह website provide करती है आपको, अगली इस website को list करने की यह है, smooth drag and drop system है, free stroke type photos है, text है, बहुत सारे backgrounds है, grids है, और frames है, shapes or lines है, illustrations है, वो यह सारी चीजें free to use है, आप इन्हें free में use कर सेते हैं, बेशक के कुछ इसकी चीजें paid भी हैं, लेकिन बहुत ज़्यदा चीजें free हैं, जो के आपको मदद करती हैं, आपके professional thumbnails बनाने में, आप चैनल आट जोंसी है, वो बनाने में मदद करती है, फो इस facebook का cover photo बनाने में मदद करती है, आपके लिए illustrations भी बना सकती है, तो अगर आप डूंड रहे हैं कोई amazing सी website, जो के आपको सिर्फ thumbnail नहीं, और भी चीजें provide करें, तो मेरे ख्याल से यह best site है, YouTube को काफी साथ स्प आपको बताने वाला हूं, वो focus करती है, compatibility के बाद करते हैं, तो यह web के अंदर भी है, और phone के अंदर भी है, इसके लावाद जो के ज़्यादा लोग नहीं use करते है, iPad के अंदर भी है, stop, don't skip the video, मैं आपको बताने वाला हूं, अब वो बेस साइड जो उनसी के YouTube के लिए आप पर मत जाएए, क्योंकि photojet जोनसी है, जयदा attention देती है YouTube thumbnails की तरफ, इसके लावा photo editing के लिए भी बहुत अच्छी है, graphic designing के लिए भी बहुत अच्छी है, college making resources के लिए भी बहुत अच्छी है, 500 से जयदा college making resources है इसके अंदर, आप filters add कर सकते हैं, resize कर सकते हैं, crop कर सकते हैं, rotate कर सकते हैं, और एक और चीज जोनसी कि मैं like करता हूँ, इस website में वह यह कि आपको register करने की जरूद नहीं बढ़ती, अक्सर website पर आपने देखिया कोई भी facility कोई भी service यूज़ करनी है, तो आपको register करना पड़ता है, लेकिन photojet ऐसी website नहीं है, आपको बिना registration के वह यह facility provide करती ह यह कि आपने thumbnails को बना सके बिना किसी दिक्कत के, तो personally मैं इस website में क्या like करता हूँ, पहली चीज है good toolkit, toolkit बहुत ज़्यदा मज़िद आ रहा है, यानिके filters बगारा add करने के लिए, graphics बगारा, shapes, lines बगारा, कुछ भी text बगारा add करने के लिए, आपको बहुत ज़्यदा tools मिल ज आते हैं, और दूसरी चीज, only online experience है, यानिके online होंगे आप, तो आप कर पाएंगे इसके उपर काम, वैसे नहीं कर पाएंगे, दोस्तों compatibility इसकी web पर है, app पर नहीं है, यानिके android पर नहीं है, ipad पर नहीं है, windows पर नहीं है, आप इसको web से access कर सकते हैं, चल्ला दोस्तों आख cool features हैं, जो के दूसरी website के अंदर नहीं है, इसके अंदर क्या cool tricks से आप अपना thumbnail design कर सकते हैं, जो के दूसरी website प्रोवाइड नहीं करती, लेकिन मेरी recommendation वही होगी, अगर आपको specifically YouTube के thumbnails नहीं बनाने हैं, और भी चीज़े बनानी है, canva को choose करें, दूसरी बात, अगर आपको special YouTube के thumbnails बनाने हैं, तो photo jet को use करें, अब तीसरी number पर आती है snappa, दोस्तों canva की तरह ये भी site jack of all trades है, यालि के बहुत जयदा काम कर सकते हैं आप इस website पर, जिस तरह के YouTube के thumbnail बनाना, graphic designing करना, illustration बनाना, photo editing करना, बहुत जयदा और भी काम कर सकते हैं, इसके अंदर best graphic designing tools हैं, और जै यूट्यूब के thumbnail के लिए पहले से pre-design template है, जो के photo jet में भी है, canva में भी है, इसमें भी है, आपको इस site पर sign up करना पड़ता है, अगर आपने site की features को use करना, और इसके image को के customize करने के बहुत ज़यदा तरीके हैं, बहुत ज़यदा tools हैं, बहुत ज़यदा ways हैं, बहुत ज़ family और इसका free variant है, एक paid variant है, तो आप सोच सकते हैं कि मैंने इसको क्यों इतना अच्छा नहीं कहा, कि ये free variant जोंसा है, उसमें लाज़मी कुछ compromises होते हैं, जो के paid variant में ज़यदा features provide किये गए होते हैं, अगर आप use करना चाहते हैं, कुछ अलट, कुछ निया, कुछ amazing, तो आप adobe spark को use कर सकते हैं, ये adobe family का एक part है, जो के free template भी provide करता है, आपको web के लिए भी है android app की है, दोस्तो एक app है, जिसके नाम है pixel lab, तो ये app बहुत ही ज़यदा अच्छी है, आपके लिए अगर आप YouTube पे thumbnails बनाना चाहते हैं, तो इस app के जरीए बहुत अच्छी से बना सकते हैं इसके app के अंदर बहुत ज़दा features है, professional features हैं, जो के आपको free में provide किया जाते हैं, यालिके आप professional type के images की editing भी कर सकते हैं, YouTube के thumbnails बना सकते हैं, YouTube पे thumbnails तो बहुत छोटी चीज़ रह जाती है, इस app के जब बात करते हैं, ये बहुत ज़दा professional look आपको provide करती है, बहुत ज़दा professional features provide करती है, तो दोस्तों आज का वीडियो इतने ही था, मिलते हैं अगरे वीडियो में, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो like करिए वीडियो को subscribe की चैनल को, और और ऐसे वीडियो चाहिए, मिलते हैं अगरे वीडियो में, अपना ख्याल रखेगा, अलाहाफिस